हेलो यूट्यूब दिसी आदर्श और यू रौचिंग बिजनेस के लिए आदर सिंग सब्सक्राइब को सबसे पहले और उससे पहले जैसे कि आज 31 है तो 31 को मैं आपको अडवांस में हैं चाहता हूं सब्सक्राइबर्स हैं जो मेरे वीडियो को हमें से फॉलो करते हैं उन सभी को में तरब से यादि की बिजनेस क्लिव आदर सिंग की तरब से एपका जो आने वारा साल है बहुत ही अच्छा हो आप लोगों के लिए और दूसरी चीज यह है कि Quickshop.in जो एप है इसका Play Store पे वहा आप लिए और दूसरी चीज जो मैंने आपको बताया था मेरे इमेल आडी है जो अपना आइडिया और बिजनस बॉर्ट शेर कर सकते हैं मेरे साथ में 24x7 अभी तक तो मेल नहीं आ है मेरे पास लेकिन आप में से बहुत साइव चाहते हैं मेरे से करना तो वहां मेल कर सकते ह तो आज हम बात करने वाले हैं पिछडेक के उपर में पिछडेक होता क्या है आप इसे बहुत सारे एंटरपरेंस को बिल्कुल पता नहीं होगा इसके बारे में कि पिछडेक आखिर किस चीज का नाम है आखिर पिछडेक होता क्या है लेकिन आपको पता नहीं है पिछडेक आपके start-up में बहुत बड़ा एक role play करता है यानि कि जो भी start-up लेके आते हैं बहुत से enterprise होते हैं जो उनको बस यह होता है कि start-up कर लें लेकि start-up के अंदर यह भी सोचते हैं कि लेना है लेकिन यह पता नहीं होता है कि investment तो लेना है लेकिन यह पता नहीं के लिए इसे नहीं कि आप बिल्कुल उठें और आज अपने important role play करता है पीश डेक के अंदर में क्या होता है पीश डेक के अंदर में आपको आपकी जो business का model है आपका जो idea है उसके अंदर proper detail में लिखा होता है ऐसे नहीं कि आप अपने मुह से जाएंगे और किसी भी investor के में बोल देंगे कि मेरा यह business idea मैं future में यह प्लान लेकर आ रहा हूं तो वह बिल्कुल सुनेंगे यह प्रफेशनलिजम बिल्कुल नहीं होगा वह आपको बाहर कर दिखा देगा कि आप चले जाए यानि कि आप बिल्कुल नए है और जीरो है आपको कुछ भी knowledge नहीं आपक जाना ही होगा और pitch deck में होता क्या है जो इन्वेस्टर आपसे पूछेगा वह यह होता है कि आपके future plans क्या है आपके स्टाइप के लिए यानि कि आप उसके इंदर जितने भी models त्यार कर रहे हैं आपके business का model क्या है कौन से model पर काम कर रहे हैं उसके बाद जब आपको investment चाह आपको लेगाना है तो इसके लिए आपको office बहुत बड़ा चाहिए आपके team भी आपको चाहिए office के अंदर में laptops, desktops, furniture, आखिर कौन से जगहा पर आपको office होगा कौन से area में वह area भी expensive होगा जहां पर लेने के जा रहे हैं आप rent पे ले रहे हैं या अपना मकान बाइक कर र हैं तो online service में आपके पास employees कितने होना चाहिए, उनकी salary कितनी है, आपके पास एक-एक laptop, desktop apple का है या फिर normal desktop है और apple लेना चाहते हैं तो apple के आपको वह भी budget आपको डालना पड़ेगा, मतलब total आपके future में आगे आप promotions कैसे करेंगे अपने startup के लिए, क्योंकि ऐसे आप जाए investment तभी मैं आपको करूँगा, जब मुझे पूरा आप A to Z detail बताएंगे, A to Z detail में यह होगा, investor कहेगा कि अगर मैं आपको invest करता हूँ, तो आप अपने startups का promotions कैसे करेंगे, आप अपने startups के लिए सारा setup कैसे त्याया करेंगे, तो उसमें आपको pitch deck के अंदर में आपको ये mention कर करना होगा, कि मेरे लिए future में जो भी मैं काम करूंगा, like promotions करना है, तो promotions के अंदर में आप digital markets पे कितने अग्रेसल भी प्रोशन करेंगे, और उसमें कितना investment आने बारा है, हर साल के regarding में, अगले साल, इस साल, फिर उसके अगले साल, मतलब future के जितने भी promotions के आपकी जितने भ requirement है, वो सारा कुछ mention करना होगा, और उसमें pitch deck में mention करने के बाद में आपको इस investor को pitch करना होगा, जो pitch करेंगे, तो आपका वो pitch deck देखेगा, उसमें सारे slides, आपके जितने भी business model के according सारे slides होंगे, तो आप उने दिखाएंगे, तो वो पढ़ेंगे, और उसके बाद वो decide करे करेंगे, आपको investment वो करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा मुद्दा ये है, कि pitch deck बहुत सारे हमारे entrepreneurs को पता बिलकुल नहीं होता है, zero knowledge देखेग के बारे में, क्योंकि pitch deck ऐसा वैसा चीज नहीं है, जो आप उठें और खुद से तयार कर लेंगे, notpad पे हो गया, ये लिजिए, आप ऐसा नहीं होता है, कि आपने laptop खोला, उसके पर थोड़ाव स्लाइड बना लिया, हलका वफलका कुछ लिए अपने company बारे में, pitch deck ready हो गया, आप लेकी चले जाएंगे, तो ऐसा भी गलती मत करीगा, pitch deck बिलकुल professionally बना होना चाहि ये, जिसके लिए आपको पैसा भी खर्च करना पड़ता है, pitch deck अगर आप जा रहे हैं professional तयार करवाने के लिए, तो वहाँ पे जिससे भी आप pitch deck बनवाएंगे, उसका pitch deck का सिर्फ चार्ज होता है 25 से 30,000 रुपे, जो कि आप किसी के पास जाएंगे बनवाने के लिए, तो फ्यूचर में ऊपर लेकि जाने के लिए, आपको सारे details बताएं, कि आपको ऐसे काम करना हैं, तभी आपको investment मिलेगा, हर एक step पे आपको describe करें, हर एक चीज के बारे हैं, तो pitch deck अगर आपको कोई दोस्त है, तो आपको बता देगा कैसे बनता है, तो अगर अपने आप से मै बिना तो आपको investor बात भी नहीं करेगा, आपको बिल्कूल एक रुपया भी बिना pitch deck के देगा ही नहीं, क्योंकि आपका जितना भी अंदर का जो आपको चीज सोचा है, कि मेरा idea कैसा है, मेरा business कैसा है, वो सारा उतार के आपको pitch deck पे रखना पड़ता है, और वो pitch deck छोटा म को पैसा लेगा, 25 से 30 सार इसका चार्ज होता है, और नहीं तो आप ऐसे लोग को ढूंड़े अपने team के दर में रखिए, जो उन्हें पता है कि pitch deck को ready कैसे करते हैं, क्योंकि आप ये बिल्कुल दिमाग से अपने खयाल निकाल दिजिए, कि मुझे उठूँ और मैं जाके investment क इसा जगा है, जहां पर आपको pitch deck मिलेगा, उसका contact number या फिर उससे मैं आपको बात प्रिगा सकता हूँ, तो आपके लिए वो pitch deck ready करके दे भी देगा, तो जैसा मेरे, मैं इसलिए आपको बोलता हूँ कि बहुत सरे channels ऐते हैं, ऐसे हैं start-ups के, जहां पे failure के बारे में तो आपको नहीं बता है, लिए मेरे चैनल पे आपको, मैं इस किस सिखा रहा हूँ को, मैं चाहता हूँ कि start-up कराऊं, ऐसे नहीं कि दूसर चैनल के ओपर में आपके failures बताएंगे, तो आप उससे डड़ के पीछे हर जाएंगे, वैसा नहीं है मेरे चैनल पे, मैं आपको success बता को मेरे तरब से happy new york की wishes हैं, अगले नहीं शार में जिसी आएगा 2020 तो उसके अंदर में आप अच्छे-चे start-ups को grow करें, और अपने startup को grow करने से पहले, आप छोटी-छोटी बारी को जान ले और मेरे चैनल को subscribe करें, आप वीडियो मेरे देखे करिए, कि अगर आपको पता अगर आपके लिए नया वर्ड है ये तो उनको अपने फ्रेंड को ये वीडियो शेयर करें, अपने startup में इस points को note करें और आगे grow करने के लिए रेडि कर पाए अपने आपको, यही था आज का वीडियो, so entrepreneurs be motivated, do start-up and become entrepreneurs, this is Adarsh and you are watching business के लिए आर सिंग, signing off.